News twenty four Madhya Pradesh Chhattisgarh की ऑपरेशन केसी खुलासे के बाद Madhya Pradesh विद्युत वितरण कंपनी के अधिकारियों पर E O W ने अपना शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। केंद्र की योजना I P D S यानी कि इंटीग्रेटेड पावर डेवलपमेंट स्कीम में करोड़ों रुपए के घोटाले की शिकायत E O W को मिली थी, जिसकी जांच के लिए I P D S योजना में किए गए काम के दस्तावेज E O W ने विद्युत वितरण कंपनी से मांगे हैं। दरअसल केंद्र की योजना I P D S के तहत बिजली के खंभे, केबल और ट्रांसफार्मर लगाने के लिए Indore सहित चौदह जिलों के लिए लगभग पाँच सौ तेईस करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए थे, लेकिन ये खंभे सिर्फ दस्तावेजों में लगे न कि धरातल पर। इस पूरे मामले की पड़ताल में News twenty four Madhya Pradesh Chhattisgarh की टीम ने बताया था कि देवास में किस प्रकार से पचपन खंभे धरातल से गायब मिले। अब पूरे मामले में E O W ने अपना शिकंजा पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के अधिकारियों पर कसना शुरू कर दिया है। E O W S P Dhananjay Shah ने बताया कि I P D S scheme के तहत किए गए कामों के दस्तावेज विद्युत वितरण कंपनी के अधिकारियों से मांगे गए हैं। दस्तावेजों की जांच के बाद जल्द पूरे मामलों में एफ I R दर्ज कर दोषियों के विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई भी की जाएगी। तो News twenty four Madhya Pradesh Chhattisgarh की खबर का बड़ा असर हुआ है। News twenty four Madhya Pradesh Chhattisgarh के ऑपरेशन केसी का ये बड़ा असर हुआ है।
डिपार्टमेंट से दस्तावेज चाहे गए हैं। कुछ दस्तावेज उनके द्वारा हमें प्रेषित किए गए हैं, उसका अध्ययन भी किया जा रहा है और जो किसी नतीजे पर पहुंचने के लिए जो संपूर्ण दस्तावेजों की जो आवश्यकता है वो भी हमने उनसे चाहे हैं। उनके जो कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, वो भी लगातार हमारे संपर्क में हैं और जानकारी के साथ में वो लोग लगातार हमें दस्तावेज दे रहे हैं।